Badrinath Hindi movie review. Badrinath V V Vinayak द्वारा निर्देशित और अल्लू अरविंद द्वारा निर्मित 2011 की भारतीय तेलुगु भाषा की ROMANTIC action film है। इसमें ALLU Arjun मुख्य samurai की भूमिका में हैं, साथ ही TAMMANNA BHATIA, Prakash Raj, Kelly Dorji, Ashwini Kalsekar, Rakesh Varre, Rao Ramesh और प्रगति भी हैं। यह film Badri के इर्द गिर्द घूमती है, जो एक कुशल भारतीय samurai है, जिसे एक धार्मिक गुरु और मार्शल आर्ट विशेषज्ञ भीष्म नारायण द्वारा प्रशिक्षित किया जाता है। BADRINAth मंदिर का रक्षक बनाए जाने के बाद Badri एक नास्तिक महिला Alakananda की ईश्वर में आस्था को पुनर्जीवित करने की कोशिश करता है, जो उसके प्यार में पड़ गई है और उसके क्रूर चाचा सरकार के खिलाफ खड़ा हो जाता है, जबकि उसके गुरु को शक होता है कि वह Alakananda से प्यार करता है, जो उसके उत्तराधिकारी बनने के नियमों के खिलाफ है। ALLU Arjun एक आधुनिक भारतीय samurai की भूमिका निभाते हैं, जिसके लिए उन्होंने वियतनाम में गहन मार्शल आर्ट और तलवारबाजी का प्रशिक्षण लिया। एक साक्षात्कार में रवि वर्मन ने बताया कि इस film की shooting Hyderabad, Spain, Italy, Germany और ऑस्ट्रिया के BADRinath मंदिर के अलावा रोहतांग दर्रे के रास्ते में कुलाबा में एक सेट पर पैनविजन लेंस पर की गई थी। पहले यह बताया गया था कि film का तमिल में डब संस्करण भी होगा, जिसमें अभिनेता संथानम के हास्य दृश्य जोड़े जाएंगे, लेकिन तेलुगु फिल्मों शक्ति और मगधीरा के तमिल डब संस्करणों की व्यावसायिक विफलता के कारण यह योजना रद्द कर दी गई। BADrinath 10 जून 2011 को दुनिया भर में 1400 स्क्रीन पर रिलीज हुई, जहां इसे आलोचकों से मिलीजुली से लेकर नकारात्मक समीक्षाएं मिलीं और यह बॉक्स ऑफिस पर औसत सफलता बन गई। प्रेम रक्षित ने film के गीत नाथ नाथ के लिए सर्वश्रेष्ठ नृत्य कोरियोग्राफर का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। भीष्म नारायण एक धार्मिक गुरु और मार्शल आर्ट विशेषज्ञ हैं, जो एक चरवाहे के बेटे Badri को चुनते हैं और उसे एक कुशल samurai और BADrinath मंदिर के रक्षक बनने के लिए प्रशिक्षित करते हैं। वह जल्द ही Alakananda से मिलता है, जो एक नास्तिक महिला है, जिसे वह मंदिर में दिया बुझाने की सजा के तौर पर उसी नाम की नदी में फेंक देता है, खास तौर पर उसके बीमार दादा को ठीक करने के बाद। भीष्म द्वारा उसके दादा द्वारा मनाए जाने के बाद वह उसे बचाता है।
अलकनंदा को सजा के तौर पर एक लाख दिए जलाने का आदेश दिया जाता है, जिसे बद्री उसे भक्ति के साथ करने के लिए मना लेता है। अलकनंदा के दादा बताते हैं कि वह अपने माता पिता को मंदिर की आग में मरते हुए देखने के बाद नास्तिक बन गई थी। और अलकनंदा बड़ी होकर अपनी मौसी की नफरत की पात्र बन गई, क्योंकि वह बदला लेने के लिए अलकनंदा की जबरन अपने बेटे नानी से शादी करवाना चाहती थी। बद्री भगवान में अपनी आस्था को फिर से जगाने की चुनौती लेता है। जब वह अपने माता पिता के लिए पिंडदान करता है तो वह उसके प्यार में पड़ जाती है। बाद में बद्री को भीष्म द्वारा अमरनाथ मंदिर की रक्षा करने के लिए बुलाया जाता है, जिसके रक्षक की हत्या कर दी गई है। अपनी तलवार से सभी आतंकवादियों को मारने के बाद बद्री को भीष्म द्वारा सार्वजनिक रूप से पेश किया जाता है। अलकनंदा, जिसका ईश्वर में विश्वास भी पुनर्जीवित हो गया है, बद्री के माता पिता से मिलती है जो उनकी शादी के लिए सहमत हो जाते हैं। लेकिन जब भीष्म उन्हें बताते हैं कि बद्री को उनका उत्तराधिकारी बनने के लिए ब्रह्मचारी रहना होगा तो वे दुविधा में फंस जाते हैं। अलकनंदा का दिल टूट जाता है, लेकिन बद्री उसे उसके प्रेमी से मिलाने का वादा करता है, यह जाने बिना कि वह वही है, उसे ब्रह्मा कमल चढ़ाने में मदद करके, जिसे पाने के लिए वे पहाड़ों में जाते हैं। दूसरी ओर अलकनंदा के क्रूर चाचा सरकार अमरनाथ घटना के फुटेज से बद्री के बारे में जानते हैं और बद्री के मरने के बाद अलकनंदा को वापस लाने के लिए नानी को भेजते हैं। गिरोह बद्री और अलकनंदा पर हमला करता है क्योंकि वे मंदिर तक पहुंचने के लिए समय के खिलाफ दौड़ते हैं, लेकिन बद्री उन्हें उनसे बचाता है और उन्हें मंदिर में प्रवेश करने और अपनी इच्छा पूरी करने की अनुमति देता है। अलकनंदा बद्री को अपना प्रेमी बनाने की मांग करती है, जबकि भीष्म उसे अपना उत्तराधिकारी बनाने की मांग करते हैं। बद्री के ध्यान में लीन होने के दौरान नानी नदी में एक मूर्ति फेंकती है, जिसे बद्री नदी में कूदकर और गुर्गों को मारकर वापस ले आता है, लेकिन मूर्ति को फिर से स्थापित करने पर नानी उसे चाकू मार देती है और उस पर अलकनंदा से प्रेम करने का आरोप लगाया जाता है। भीष्म चौंक जाता है और उसका संदेह और बढ़ जाता है जब वह देखता है कि अलकनंदा को ले जाया जा रहा है और बद्री को होश आता है और वह उसका नाम पुकारता है।
मंदिर छह महीने के लिए अस्थायी रूप से बंद कर दिया जाता है, जिसके दौरान बद्री ठीक हो जाता है और अलकनंदा की सगाई नानी से हो जाती है, जब सरकार उसके दादा को मार देती है। अलकनंदा बद्री को मदद के लिए एक पत्र लिखती है, जिसे भीष्म प्राप्त करते हैं और फाड़ देते हैं, लेकिन बद्री उसे ढूंढ लेता है और उसी पहाड़ी मिट्टी से जवाब देता है, जिसका उपयोग उसने उसके दादा को ठीक करने के लिए किया था। सरकार और उसका परिवार एक गुरु से सीखता है कि शादी होने वाली नहीं है। अलकनंदा अपनी सहेली रजिया के साथ भागने की कोशिश करती है, लेकिन पकड़ी जाती है और केवल रजिया ही बच निकलती है। बद्री को गुप्त रूप से बेल्लारी जाकर अलकनंदा को निकालने के लिए मना लेती है। बद्री और भीष्म की अनुपस्थिति में सरकार अपने गुर्गों को Badrinath ले जाता है और आश्रम को नष्ट कर देता है, जबकि बद्री खुद बेल्लारी रेलवे स्टेशन पर गुर्गों का नरसंहार करता है और अलकनंदा को बचाने से पहले नानी को सूली पर चढ़ा देता है। आश्रम को खंडहर में देखकर और यह महसूस करते हुए कि बद्री अपनी तलवार केवल धार्मिक सुरक्षा के लिए साथ ले गया था, क्रोधित भीष्म बद्री को Badrinath खाली करने का आदेश देते हैं, जब बद्री अलकनंदा के साथ आता है। वह बद्री को भीष्म के चंगुल से मुक्त करने के लिए भगवान का धन्यवाद करती है, लेकिन सरकार, उसकी पत्नी और गुर्गे अलकनंदा का अपहरण करने के लिए Badrinath पहुंचते हैं। बद्री उसे सौंप देता है और बताता है कि वह केवल अपना वादा निभाना चाहता था और उसके लिए कभी कोई भावना नहीं थी, बल्कि इसके बजाय अपने गुरु को अपना जीवन समर्पित करता है। भीष्म बद्री से माफी मांगते हैं और उसे प्रार्थना करने की अनुमति देते हैं, इससे पहले कि अलकनंदा यह बताए कि वह किसी और से नहीं बल्कि बद्री से प्यार करती है, जो उसे ले जाए जाने से बेफिक्र है। हालांकि भीष्म बद्री के प्रति अलकनंदा के प्रेम से अभिभूत हो जाते हैं और उसे उसके लिए जीने का आदेश देते हैं। बद्री गुर्गों को मार देता है और चाकू से द्वंद्वयुद्ध के बाद सरकार को हरा देता है, उसे इस शर्त पर छोड़ देता है कि वह भविष्य में कभी अलकनंदा का पीछा नहीं करेगा। बद्री और अलकनंदा को मंदिर में सभी लोग आशीर्वाद देते हैं और जाने से पहले भीष्म उन्हें अपने भावी बच्चे को प्रशिक्षण के लिए सौंपने के लिए कहते हैं।